हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो दोस्तों यूपी टीईटी में एक क्वेश्चन इसमें से पूछ लेता है और सी tet में भी चाहे कोई सा भी टीईटी हो उसमें से एक पूछ लेता है। पहला क्वेश्चन आपका है जो हंसने योग्य हो, तो उसका क्या अर्थ होगा? जो हंसने योग्य हो, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा हास्यपाद, बी ऑप्शन। सेकंड क्वेश्चन आपका है जो क्रम के अनुसार हो, जो क्रम के अनुसार हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा आपका? यथाक्रम होगा, बी ऑप्शन। और दोस्तों लास्ट में आपको कमेंट्स करके ये भी बताना है आपके कितने आंसर सही गए हैं, ईमानदारी से बिल्कुल, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक भी कर देना है, कोई ज़बरदस्ती तो है नहीं आपसे, बट अगर लाइक करेंगे दोस्तों थोड़ा मोटिवेशन बढ़ जाता है, अच्छी अच्छी वीडियो लाने में आपके लिए कारगर साबित होता है। चलिए दोस्तों सबसे पहले हम आपको दो चार वर्ड्स पढ़ लेते हैं। दोस्तों हाथी का बच्चा, उसके लिए एक शब्द क्या होगा? कलम होगा, ये इंपॉर्टेंट है। हाथी का बच्चा कलम, जिसे कर्तव्य का बोध ना हो। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो इसके लिए शब्द होगा किंग कर्तव्य विमूढ़। नेक्स्ट है आपका लता वृक्षों से घिरा एकांत स्थल, इसके लिए शब्द है कुंज, बिना खिला फूल कली होती है, कुल को कलंकित करने वाली कुल्टा होती है। जिसका विवाह न हुआ हो वह कन्या कुमारी, खाने योग्य अन्न खाद्यान्न होता है, ऐसा ग्रहण जिसमें सूर्य पूरा ढक जाए तो यह होता है खगा खग्रास, ठीक है, खग्रास होता है। इस पे इम्पोर्टेंट दोस्तों, इसको नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका शीघ्र न पचने वाला भोजन क्या होता है? गरिष्ठ होता है। आगे चलेंगे, आगे जो छिपाने योग्य हो उसे गोपनीय बोलते हैं, जो गाया जा सके गेय होता है, जो चिरकाल तक जीवित रहे चिरंजीव होता है। और देखिए इम्पोर्टेंट्स हैं दोस्तों, आप चाहें तो इम्पोर्टेंस की आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ले लीजिएगा स्क्रीनशॉट क्योंकि वीडियो लंबी ना हो जाए, आगे क्वेश्चन भी करने हैं हमको, ठीक है, ओके, आगे भी दिखा देता हूँ। चलिए ले लीजिएगा स्क्रीनशॉट, ठीक है दोस्तों। अब आते हैं हम अपने क्वेश्चन पर। इसमें देखिए इंपॉर्टेंट ये भी आता है, गोद लिया गया पुत्र क्या होता है? दत्तक होता है। क्या होता है? दत्तक। और ये भी होता है जिसका दमन करना कठिन हो, ये क्वेश्चन भी आता है, तो आप इनको याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट्स हैं। क्वेश्चन की तरफ आते हैं दोस्तों हम सभी लोग। अब क्वेश्चन नंबर तीन है आपका मोक्ष की इच्छा रखने वाला। मोक्ष की इच्छा रखने वाला को क्या बोलते हैं? ये क्वेश्चन आया हुआ है टीटी में, मुमुक्षु बोलते हैं, ठीक है, सी ऑप्शन। आदि के अंत तक, आदि के अंत तक, तो ये होता है आपका आद्यांत, डी ऑप्शन।
चलिए दोस्तों फटाफट आंसर लगा दीजिएगा आपका। आपके सामने तीन क्वेश्चन रखे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है जो व्यर्थ का व्यय करता है। क्वेश्चन नंबर छः जिसके पास कुछ भी ना हो। क्वेश्चन नंबर सात है जिसके माता पिता ना हो। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर हो जाएगा जो व्यर्थ का व्यय करता हो, अपव्ययी, डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर छः का आंसर हो जाएगा जिसके पास कुछ भी ना हो, वो उसके लिए एक शब्द क्या होगा आपका, वो हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, अकिंचन, जिसके पास कुछ भी ना हो। यहाँ पर बात हो रही है जिसके पास कुछ भी ना हो, जिसके माता पिता ना हो। क्वेश्चन नंबर सात है आपका जिसके माता पिता ना हो तो अनाथ होता है वो। आगे है आपका ईश्वर में विश्वास रखने वाला। नवा क्वेश्चन आपका है दोपहर के बाद का समय। और क्वेश्चन नंबर दस है आपका जिसे वाणी से व्यक्त न किया जा सके। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर आपका हो जाएगा आस्तिक। जो ईश्वर में विश्वास रखता है उसे आस्तिक बोलते हैं। दोपहर के बाद का समय क्या होता है आपका, ये होता है आपका अपराह्न, बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर दस है जिसे वाणी से व्यक्त न किया जा सके तो वो होता है आपका अनिर्वचनीय, सी ऑप्शन, जो कर्तव्य का निश्चय न कर सके। नेक्स्ट है आपका अन्न को पचाने वाली अग्नि। ठीक, क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर आपका सी हो जाएगा यहाँ पर। और क्वेश्चन नंबर बारह को भी मैं आपको दिखा देता हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, क्वेश्चन बारह और तेरह, ठीक, ग्यारह भी आपका इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर आपका पहला हो जाएगा। अन्न को पचाने वाली अग्नि क्या होती है, जठराग्नि होती है, जठराग्नि। नेक्स्ट है जानने की इच्छा। क्वेश्चन नंबर तेरह है जानने की इच्छा, तो इसका आंसर हो जाएगा जिज्ञासा, जिसके मस्तिष्क पर चंद्रमा हो। ठीक, क्वेश्चन नंबर चौदह, इसका आंसर हो जाएगा चंद्रमौली, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट होगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चल लेते हैं, साथ ही साथ लाइक भी करते रहें सभी लोग। जिसके हाथ में चक्र हो, ये क्वेश्चन देखिए पीआरटी में आया था, जिसके हाथ में चक्र हो तो इसको बोलेंगे चक्रपाणि। रिटर्न में आया था दोस्तों ये, जो छिपाने योग्य हो। क्वेश्चन नंबर सोलह है जो छिपाने योग्य हो, इसका आंसर हो जाएगा गोपनीय, जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो। क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपका जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो, उसके लिए एक शब्द होगा जितेंद्रिय, बिल्कुल सही है। एंड चंपू किसे कहते हैं, चंपू किसे कहते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह है आपका, इसका आंसर हो जाएगा गद्य एवं पद मिश्रित रचना, जो गाया ना जा सके, जो गाया ना जा सके, ये होगा आपका गेय। दोस्तों मैंने आपको भी बताया था पीछे, जो किए हुए उपकार को नहीं मानता, जो किए हुए उपकार को नहीं मानता वो होता है कृतघ्न।
ठीक है, और दोस्तों कैसी लगी वीडियोस कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, और अच्छी लगी हो तो अपने जो फ्रेंड्स हैं उसके सर्कल में आप बिल्कुल इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। Thank you friends.